जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का आपके अपने favourite education channel study exam academy पर। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथियों, आज की इस क्लास में हम बात करेंगे राजस्थान जो ग्राम विकास अधिकारी का पेपर हुआ है उस पेपर के अनुसार कितनी यहाँ पर CUT-OFF रह सकती है, क्योंकि ये आपका प्री एग्जाम था और इसका मेंस एग्जाम अभी बाकी है। तो प्री में यहाँ पर कितने नंबर पर विद्यार्थी क्वालिफाई कर जाएंगे जो यानी मेंस के लिए यहाँ पर रेडी है। तो इसके लिए आप हमारा Telegram group भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें भी हमने सर्वे करके CUT-OFF डाली है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि ग्राम विकास अधिकारी का दो घंटे का पेपर हुआ था और इसमें अलग अलग शिफ्ट के अंदर अलग अलग यहाँ पर प्रश्न देखने को मिले थे। इसमें ना तो माइनस मार्किंग थी जिसके कारण से सभी विद्यार्थियों ने प्रश्न भी अटेंड किए हैं, लेकिन जो अपने पहले शिफ्ट का सत्ताईस तारीख को जो पेपर देखा था वो काफ़ी अच्छे लेवल का पेपर था और जो हमने सेकंड शिफ्ट में जो पेपर देखा था वो थोड़ा इससे भी डाउन था। तो इसमें हो भी सकता है थोड़ा नॉर्मलाइजेशन वगैरह भी हो, जैसा पटवार वगैरह में हुआ था, तो ये भी हो सकता है क्योंकि पेपर का लेवल बहुत ही यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट देखने को मिला था। अब यहाँ पर हम CUT-OFF की बात करें तो टीएसपी एरिया और नॉन टीएसपी एरिया दोनों में बात करेंगे। सबसे पहले हम टीएसपी एरिया में बात करें तो मेल और फीमेल, तो टीएसपी एरिया की जो CUT-OFF है वो आपकी रहने वाली है तीस से चालीस के बीच में मेल कैंडिडेट की, और फीमेल की हम बात करें तो फीमेल की आपकी रहने वाली है तीस से पैंतीस के बीच में। ये आपकी बिल्कुल टीएसपी एरिया की है और इससे भी नीचे आ सकती है, इससे भी नीचे आ सकती है लेकिन ज़्यादा नहीं रहेगी यदि पेपर के हम लेवल की बात करें तो। बाकी यहाँ पर हम बात करें अनुमानित टीएसपी एरिया में एससी और एसटी यानी एसटी मेल और एसटी फीमेल की, तो इनकी CUT-OFF बिल्कुल यहाँ पर तीस के लगभग रहने वाली है दोनों की। फीमेल की थोड़ी और ही कम यहाँ पर डाउन रहेगी, इससे भी कम आ जाएगी पच्चीस तक यहाँ पर विद्यार्थी पच्चीस पैंतीस तक के बीच में यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा, यानी कि प्री है वो क्वालिफाई कर जाएंगे। यदि बात करें हम एससी कैंडिडेट की तो एससी वालों की भी यहाँ पर तीस पैंतीस के लगभग आपकी रहने वाली है, इससे अधिक यहाँ पर रहने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है बिल्कुल। अब यहाँ पर हम बात करते हैं जनरल, बिल्कुल नॉन टीएसपी। नॉन टीएसपी एरिया में विद्यार्थी बहुत ज़्यादा यहाँ पर एग्जाम दिए हैं, टीएसपी एरिया में विद्यार्थी कैंडिडेट बहुत कम थे। तो यहाँ पर एक बात करें हम सबसे पहले एसटी की, एसटी मेल और फीमेल की, तो एसटी के जितने भी मेल और फीमेल है, सबसे पहले मेल की बात करूँ तो इनकी आपकी मेरिट रहने वाली है तीस से चालीस पैंतालीस के बीच में। कितनी रहने वाली है? तीस से पैंतालीस के बीच में यहाँ पर आपकी रहने वाली है। यदि बात करें एसटी फीमेल की, यदि महिला की बात करें तो इनकी आपकी CUT-OFF रहेगी तीस से चालीस के बीच में। तो ये यहाँ पर अनुमानित CUT-OFF है एक सर्वे के बाद में। और यहाँ पर पेपर का लेवल देखने के बाद बच्चों से जब हमने पूछा कि स्टूडेंट के आंसर की मिलाने के बाद कि कितने परसेंट यहाँ पर राइट हुए हैं, तो यहाँ पर अनुमान से विद्यार्थी बहुत ही कम यहाँ पर स्कोर कर पा रहे हैं, लगभग पचास के लगभग ही विद्यार्थी रह रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करें एससी और मेल और फीमेल की, तो ऐसी मेल और फीमेल जो भी है उनकी भी कट ऑफ तीस से चालीस पैंतालीस के बीच ही आपकी रहेगी, तीस से चालीस से ज़्यादा आपकी नहीं रहने वाली है। यदि हम बात करें जनरल मेल और फीमेल, इसके अलावा ओबीसी, ओबीसी जनरल मेल और फीमेल या जनरल यदि हम बात करें, क्योंकि इसके अंदर भी बहुत सारे यहाँ पर विद्यार्थी एग्जाम दिए थे, सबसे ज़्यादा विद्यार्थी जनरल के ही हैं और ओबीसी के हैं। तो जनरल यदि हम मेल और फीमेल की बात करें तो यहाँ पर जनरल वाले विद्यार्थियों की ज़्यादा से ज़्यादा आपकी रहेगी तो चालीस और पचास के बीच में रहेगी। बिल्कुल जनरल वाले विद्यार्थियों की चालीस और पचास के बीच में ही आपकी रहने वाली है। इतने यदि नंबर आ रहे हैं तो बिल्कुल आप आराम से परी क्वालिफाई हैं। जो विद्यार्थी बोल रहे हैं कि सर हमारे पचास प्लस है तो उनका यहाँ पर निश्चित श्योर है वो आगे मेंस एग्जाम की अपनी तैयारी में लग जाएँ। यहाँ पर हम बात करें ओबीसी, यदि हम बात करें यहाँ पर ओबीसी कैंडिडेट की, और इसके साथ में ही बहुत सारी जो अलग अलग यहाँ पर कैटेगरीज है, इसमें देखो और कौन कौन सी कैटेगरी मैंने शामिल की है, जनरल की, ईडब्ल्यूएस की, ओबीसी की और एमबीसी की। जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और एमबीसी ये कैटेगरी में एक शामिल ही आपको बता रहा हूँ, क्योंकि इन सारी कैटेगरी में लगभग सेम ही आपकी कट ऑफ रहती है, कोई एक दो या तीन नंबर से का ही ज़्यादा गैप रहता है। तो इनकी जो कट ऑफ है वो आपकी कितनी रहने वाली है, चालीस से पचास के बीच में यहाँ पर रहने वाली है मेल कैंडिडेट की। फीमेल है तो फीमेल की पैंतीस से पैंतालीस के बीच आपकी रहने वाली है। ये है जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एमबीसी वगैरह। तो ये इन कैंडिडेट की आपकी कट ऑफ रहेगी। इसके अलावा जो विधवा वगैरह है या डिवोर्स जिनका हो चुका है, तलाकशुदा है वगैरह, तो उनकी यहाँ पर यदि कट ऑफ की बात करें तो इनकी कट ऑफ यहाँ पर बिल्कुल ही जिस भी के बीस से तीस के बीच में, बीस से पैंतीस के बीच में आपकी रहने वाली है, इससे ज़्यादा आपकी नहीं रहेगी। यानी कि कुल मिलाकर जो पेपर यहाँ पर एग्ज़ाम पास कर लेंगे उन विद्यार्थियों का यहाँ पर जो तलाकशुदा विधवा वगैरह है तो उनका आराम से यहाँ पर हो जाएगा, पर ये एकदम क्वालिफाई हो जाएगा। ठीक ठीक ठाक यदि नंबर आ रहे हैं तो, तो ये कट ऑफ एक अनुमानित कट ऑफ है, बाकी तो वो बाद में पता चलेगा कि यहाँ पर कितनी रहेगी या कितनी नहीं रहेगी, क्योंकि अभी अपना सर्वे चल रहा है और एक पोल हमने करवाया है, उस पोल में पता चलेगा कितने विद्यार्थी वोटिंग करते हैं, क्या विद्यार्थियों का स्कोर रहता है। बिल्कुल मिलते हैं हम नेक्स्ट अगले वीडियोज़ में। धन्यवाद, जय हिंद।